हेलो दोस्तों, newmathsstudy में आपका स्वागत है। हमको उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे। तो इस वीडियो में हम इस गुणनखंड को हल करना सिखाएंगे। तो चलिए ध्यान दीजिए। देखिए, जब आपको इस प्रकार का गुणनखंड दे दिए जाए तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इस एक्स स्क्वायर के गुणांक से और अचर पद में गुणा करा देना है। जैसे हम यहाँ पर देख रहे होंगे एक्स स्क्वायर का गुणांक कितना है, एक है, और अचर पद अचर पद कितना है, माइनस अट्ठाईस है। तो एक में माइनस अट्ठाईस से गुणा कर देंगे। चलिए आपको हम बतला दे रहे हैं कि एक्स स्क्वायर का गुणांक क्यों एक होता है। देखिए इसके गुणा में एक्स स्क्वायर के गुणा में कुछ नहीं है ना, तो एक छिपा रहता है। जैसे मैं एक्स स्क्वायर को हम लिख सकते हैं, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, वन गुणे एक्स स्क्वायर, एक में एक्स स्क्वायर से गुणा होगा तो कुछ असर नहीं पड़ेगा, इसलिए इसको इस तरह लिख देंगे। तो इसका आंसर आएगा एक्स स्क्वायर ही आएगा। तो देखिए एक्स स्क्वायर का गुणांक कितना हो गया, एक हो गया। अब चलिए अचर पद जिसमें ए बी सी डी का अक्षर नहीं हो, देखिए यहाँ पर है माइनस अट्ठाईस, इसमें ए बी सी डी का अक्षर नहीं है, तो गुणा कराइए तो वन गुणे माइनस अट्ठाईस, तो कितना हो जाएगा यहाँ पर माइनस अट्ठाईस। चलिए अब देखिए क्या करना है, अब माइनस अट्ठाईस का ऐसा दो गुणनखंड निकालना है कि उसको जोड़ने या घटाने पर यह तीन आना चाहिए, माइनस तीन जो है ना, माइनस तीन आना चाहिए, और उसी दो को गुणा करने पर माइनस अट्ठाईस आना चाहिए। तो चलिए निकालिए, तो माइनस हम अट्ठाईस का क्या करेंगे, गुणनखंड करेंगे। तो माइनस अट्ठाईस का हम यहाँ पर गुणनखंड कर रहे हैं। तो चलिए ध्यान दीजिए, चलिए तो दो से कटाइए तो माइनस चौदह बार में कट जाएगा। अब चलिए इसे दो से कटाइए तो यह माइनस सात बार में कट जाएगा, आसानी से कट गया। देखिए तो यह गुणनखंड हम लोग को आ चुका है। देखिए दो दूनी के चार, ये देखिए माइनस सात, यानी कि चार गुणे माइनस सात, देखिए माइनस अट्ठाईस आ जाएगा। देखिए अब देखिए अब यहाँ पर इसको क्या कीजिएगा, माइनस सात प्लस चार कर दीजिएगा, तो देखिए माइनस तीन आ जा रहा है। तो यही हम लोग का गुणनखंड मिल गया। जो देखिए यहाँ पर माइनस तीन लाना है ना, देखिए अब चलिए तो हम अब क्या करेंगे, इस तरह से इसको हल करेंगे। तो चलिए ध्यान दीजिए, देखिए एक्स स्क्वायर है, इसको इसी तरह रहने देंगे, तो एक्स स्क्वायर को हम इसी तरह रहने देंगे। अब देखिए यह माइनस थ्री एक्स है ना, तो अब माइनस थ्री एक्स नहीं लिखेंगे, अब हम यहाँ पर लिखेंगे, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा माइनस दे देंगे यहाँ पर। देखिए सात माइनस चार इंटू एक्स, देखिए सात में ले जब आप चार को घटाएंगे तो तीन आ जाएगा आसानी से, और एक्स है तो एक्स आ जाएगा। अब चलिए यह माइनस अट्ठाईस है तो इसको इसी तरह रखना माइनस अट्ठाईस। अब चलिए देखिए ये हमारा गुणनखंड आया था ना, इसी गुणनखंड को हम लिख दिए। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, अब इसको बनाइए। चलिए एक्स स्क्वायर को इसी तरह अभी रहने देंगे, एक्स स्क्वायर। अब चलिए देखिए इस कोष्ठ को हटाएंगे, देखिए एक्स से गुणा हुआ किस में, सात में, तो क्या हो जाएगा माइनस सात एक्स। देखिए बाहर जब माइनस रहता है तो अंदर अंदर का चिन्ह बदल जाता है। तो देखिए माइनस है ना, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा प्लस, तो प्लस हो जाएगा चार एक्स। इस एक्स से दोनों में गुणा होगा क्योंकि कोष्ठ है दोनों का ना। तो चलिए ध्यान दीजिए, अब देखिए यहाँ पर माइनस अट्ठाईस है तो माइनस अट्ठाईस को इसी तरह लिख देंगे। अब चलिए ध्यान दीजिए, अब देखिए इसमें ले एक्स स्क्वायर में से और माइनस सात में से क्या कॉमन आपको दिख रहा है, तो एक्स कॉमन दिख रहा है, तो एक्स को हम एक बार कॉमन कर लेंगे। तो एक्स को कॉमन कीजिए, तो देखिए एक्स स्क्वायर यानी कि दो गो एक्स है, तो एक गो एक्स निकल गया तो एक एक्स बच गया। चलिए ध्यान दीजिए, अब देखिए माइनस सात एक्स, तो एक्स तो निकल गया तो क्या बच गया, माइनस सात, तो माइनस सात को आसानी से हम लिख देंगे। अब चलिए इस प्लस चार एक्स में ले और अट्ठाईस में ले क्या कॉमन आपको दिख रहा है, एक्स तो है नहीं, एक्स इस चार एक्स में है, माइनस अट्ठाईस में एक्स तो नहीं है, तो एक्स कॉमन नहीं होगा। तो अब देखेंगे चार कॉमन हो रहा है, हाँ देखिए चार यहाँ पर भी है चार एक्स, और यहाँ पर देखिए सच्चा के अट्ठाईस, मतलब सच्चा के अट्ठाईस होता है, यानी कि सात में जब चार से गुणा करेंगे तो अट्ठाईस आता है, यानी कि इसमें भी चार कॉमन है और इसमें भी चार कॉमन है, तो हम अब की बार प्लस चार कॉमन कर लेंगे। तो देखिए चार एक्स, तो चार तो निकल गया, तो अंदर क्या बचा एक्स। अब चलिए प्लस है तो अंदर के चिन्ह नहीं बदलेगा, माइनस है तो माइनस ही रहने देंगे, तो माइनस लिख दिया। अब देखिए सच्चा के अट्ठाईस होता है ना, यानी कि क्या होता है चार गुणे सात अट्ठाईस होता है, तो चार तो निकल गया तो सात ना बचा, तो अंदर हम आसानी से यहाँ पर क्या लिख देंगे सात। अब देखिए अब यहाँ पर आप लोगों को ध्यान देना है, जैसे यहाँ पर आप लोग देख रहे होंगे एक्स माइनस सात, एक्स माइनस सात, यह मान समान आया है, तो हम क्या करेंगे इसको एक बार कॉमन कर लेंगे। तो चलिए लीजिए कॉमन इसको, तो एक्स माइनस सात को हम एक बार कॉमन कर लिए, तो एक्स माइनस सात तो यहाँ से निकल गया, तो क्या बच गया एक्स, तो एक्स हम आसानी से लिख देंगे। देखिए यहाँ से भी एक्स माइनस सात निकल गया यह, तो क्या बच गया यहाँ पर प्लस चार, तो प्लस चार आसानी से लिख देंगे। तो यही हम लोग का फाइनल आंसर आ चुका है, यानी कि गुणनखंड यही है एक्स माइनस सात इंटू एक्स प्लस चार, यही हम लोग का आंसर आ चुका है। यानी जब इसका गुणनखंड निकालेंगे तो यही हम लोग का आएगा आंसर। तो इस प्रकार आसानी से गुणनखंड बनाया जा सकता है। यदि आपको गुणनखंड बनाने में थोड़ा भी प्रॉब्लम होता होगा तो इस वीडियो को एक दो बार और देख लेंगे तो आपका सारा कन्फ्यूजन दूर हो जाएगा। और फिर भी आपका लगता है कि हमें कन्फ्यूजन है तो आप कमेंट कीजिए कि कहाँ पर आपका कन्फ्यूजन हो रहा है, हम उस कॉन्सेप्ट के बारे में पूरा डिटेल से वीडियो बनाकर आप लोगों को उपलब्ध कराएं। तो चलिए, यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो एक लाइक कर दीजिएगा और सब्सक्राइब कर ऑल बेल आइकन घंटी को प्रेस कर लीजिएगा।